नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में एनालिसिस करेंगे NSK trophy state T twenty championship जो खेला जाएगा दोस्तों KAN Kannur versus CDS combined district के बीच। इन डेप्थ हम लोग इस मैच के बारे में एनालिसिस करेंगे। दोस्तों ये केरला का स्टेट लेवल टी ट्वेंटी चैंपियनशिप है, तो डेफिनेटली बहुत सारे स्टेट लेवल और साथ ही साथ दोस्तों इनके डोमेस्टिक, जैसे कि ना इस मैच में आपको दिखेगा अंडर 19 के बहुत सारे प्लेयर्स के परफॉर्मेंस और उनके रिकॉर्ड भी मैं दूंगा इस वीडियो में। तो अगर आप ध्यान से वीडियो अंत तक देखोगे ना तो एक बेटर टीम बहुत ईजिली आप क्रिएट कर पाओगे इस मैच का। बट एक चीज़ मैं आपको शुरू में बताना चाहूँगा, ये जो प्लेयर्स है ना ये सभी अलग अलग क्लब के लिए ना खेल के आ रहे हैं। अब इसमें क्या होता है, जब प्लेयर्स अलग अलग क्लब के लिए खेल के आता है ना, उस कंडीशन में बैटिंग ऑर्डर हमें फर्स्ट मैच में एग्जैक्ट देना मुश्किल होता है। मैं आपको शुरू में ही क्लियर करना चाहूँगा, ये शायद ही आपको दूसरे जगह पे बोलेंगे कि सब बोलेंगे मैं आपको प्लेइंग इलेवन दे दूंगा और प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर दे दूंगा, बट वो प्रोबेबल होगा। But still I will try my best, क्योंकि जो प्लेयर्स हैं ना, बड़े प्लेयर्स, स्टेट लेवल प्लेयर्स या फिर दोस्तों इनके डोमेस्टिक बहुत सारे, इन्होंने ऑलरेडी के सी ए टी ट्वेंटी खेला है, के सी ए क्लब चैंपियनशिप खेला है। जैसे कि लास्ट ईयर अक्टूबर मंथ में एक ट्रॉफी हुआ था और उससे पहले मई मंथ में भी हुआ था, के सी ए टी ट्वेंटी हुआ था मई में मोस्ट प्रोबेबली, और के सी ए क्लब चैंपियनशिप हुआ था कब दोस्तों, रिसेंटली अक्टूबर में। तो हम लोग क्या करेंगे, उनके रिकॉर्ड्स भी आपके सामने रखूंगा, अंडर 19 के भी रिकॉर्ड्स रखूंगा, तो मैक्सिमम एनालिसिस और मैक्सिमम प्लेयर्स के स्टैट्स मिलेंगे और कुछ पॉइंट्स। तो ध्यान से अगर वीडियो अंत तक देखोगे तो एक बेटर टीम बहुत इजीली आप खुद अपने से क्रिएट कर पाओगे। बट स्टिल मैं क्या करूंगा, मैं ना फाइनल अपडेट इस मैच का प्रोवाइड करने वाला हूं आपको TELEGRAM CHANNEL पे, तो टेलीग्राम जरूर जुड़ जाना। मोस्ट प्रोबेबली साढ़े नौ बजे के आसपास मैच स्टार्ट होगा। हाँ मैं अगर सही हूँ साढ़े नौ बजे स्टार्ट होगा, और फर्स्ट मैच जो होगा ना उसमें वेदर क्लाउडी रह सकता है बट बारिश नहीं होगा। सेकंड में मैच में थोड़ा सा दोस्तों बारिश आ सकता है, अभी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था तब देखा वेदर रिपोर्ट में, बट मुझे नहीं लगता कि मैच में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होंगे। आते इस मैच के एनालिसिस पॉइंट में फाइनल अपडेट और नेक्स्ट मैच के अपडेट के लिए जरूर जुड़ जाना टेलीग्राम, क्योंकि जो अपडेट्स एंड डेमो टीम होगा ना गाइस वो मैं आपको प्रोवाइड कर पाऊंगा ओनली एंड ओनली कहाँ पे, TELEGRAM CHANNEL पे। तो फटाफट आते हैं इस मैच के एनालिसिस पॉइंट में, लाइक करके स्टार्ट रखना। सेंट जेवियर्स कॉलेज ग्राउंड पे थुम्बा में हो गई है मैच, जहाँ पे ना 140 150 एवरेज स्कोर है, बट एक आधा मैच के बाद ना पिच बहुत ज़्यादा मुझे लगता है कि यहाँ पे टूटने लगेगा, जिसके कारण स्पिनर्स प्ले में आएंगे। इवन फर्स्ट मैच में भी India में डोमेस्टिक खेल रहे हो स्पिनर्स प्ले में आते, बट केरला में basically compare to other state थोड़े से रन भी आपको बनते हुए दिख सकते हैं। एटलीस्ट असम टी ट्वेंटी से यहाँ पे आपको ज़्यादा रन बनते हुए दिखना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। Next point, short boundaries, fresh track, but definitely gonna support spinners, ये तो बात जरूर रहेगा। कन्नूर से अगर देखोगे KAN से वरुण नयानार ओपन करेगा, शॉन पाचा, शॉन पाचा कोचबिहार टी ट्वेंटी खेल चुका है कुछ इसके लिए केरला के लिए, ठीक है। कोचबिहार जो चैंपियनशिप हुआ था उसमें स्टेट लेवल चैंपियनशिप होता है, ठीक है। ये संगीत सागर, फिर सलमान निजर, कोचबिहार टी ट्वेंटी नहीं, नहीं है दोस्तों, मोस्टली वो वन डे फॉर्मेट में होता है, ठीक है, वन डे और three day format. Sangeet Sagar, Salman Nizar, Omar Abu Bakar, Akshay Chandran, Manmeet Sreeroop. इनमें से दोस्तों अक्षय मनमीत दोनों स्टेट लेवल प्लेयर है। कंपेयर टू इनका ओपोनेंट इनके पास ज़्यादा एक्सपीरियंस है। इनके पास सलमान निजर, वरुण नय्यानर, अक्षय चंद्रन, मनमीत श्रीरूप और बॉलिंग अटैक में अमित फरजीन, पांच इनके पास सीनियर प्लेयर है, ठीक है। अब देखो प्लेयर्स के रिकॉर्ड दिखाता हूँ। वरुण नय्यानर ने 10 लास्ट ईयर, लास्ट जो टी ट्वेंटी हुआ था, मतलब कौन सा जो अक्टूबर मंथ पे हुआ था, उसमें 10 मैच में इन्होंने 22 के एवरेज से एक सौ चौहत्तर बनाया था। अगर खेलता है तो मुझे लगता है सीनियर प्लेयर है, विकी करा सकता है। मई मंथ में इनका परफॉर्मेंस बहुत ख़राब था, जहाँ पे इन्होंने 6 मैच में 20 रन बनाया था। दो टी ट्वेंटी टूर्नामेंट हो चुके हैं लास्ट ईयर, मैं वही बात कर रहा हूँ, एक मई में हुआ था, एक अक्टूबर में हुआ था, अक्टूबर वाला लास्ट था। धीरज प्रेम 6 मैच में मई वाला में खेला था, 58 रन केवल बनाए थे, लास्ट तीन इनिंग्स 58, 1 14। उमर अबू बकर ने मई मंथ वाला मैच खेला था, जहाँ पे इन्होंने 6 मैच में 90 रन बनाए थे, 15 का एवरेज से। लास्ट 5 इनिंग्स में 10, 9, 10, 36 और 3 रन था। पार्थिव जयेश, इन्होंने इससे पहले जो फैनकोड में लाइव स्ट्रीम होता है वो वाला टी ट्वेंटी नहीं खेला है, जो हम लोग ने कवर किया इनफैक्ट, जहाँ पे आपको पार्थिव जयेश डोमेस्टिक में खेला है, जहाँ पे इनका 11 मैच में 250 रन, 23 के एवरेज से, पार्ट टाइम 6 ओवर में 4 विकेट। सलमान निजार, ये ना फर्स्ट क्लास खेलता है केरला के लिए, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट होगा। लास्ट फोर फाइव इनिंग्स 44, 4, 82, 6, 10। और लास्ट ईयर इनका परफॉर्मेंस बहुत खराब था, 8 मैच में केवल 112, बट सीनियर प्लेयर है, मैक्सिमम से मैक्सिमम मौका मिलेगा तो मेरे हिसाब से लेना इंपॉर्टेंट बनेगा। ईपी वैष्णव मई मंथ वाला सीरीज खेला था, जहाँ पे 2 मैच में 35 के एवरेज से 35 बनाए थे और पार्ट टाइम बॉलिंग किया था। संगीत सागर ने डोमेस्टिक खेला है, जहाँ पे इन्होंने अंडर 19 लेवल में ओपन किया है कन्नूर के लिए, बॉलिंग भी किया था एक मैच में, जैसे कि 7 मैच 5 ओवर में दो, दो मेडन 6 रन 1 विकेट। 8 डोमेस्टिक ओवरऑल मैच में 20 का एवरेज 117, 22 ओवर में इन्होंने 9 विकेट निकाला। ये बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। पहले एक बार नंबर ऑफ बॉलर कैलकुलेट कर लो, अगर टीम के पास 6 बॉलर होता है तो ये 7वां बॉलर होगा, कुछ मतलब नहीं बनेगा इसको लेना। बट अगर टीम के पास 5 बॉलर होता है तो ये 6 बॉलर होगा, मे बी 2 ओवर और बैटिंग से पॉइंट्स दे सकते हैं। नीरज कुमार छः मई मई मंथ वाला टी टी ट्वेंटी खेला था, छः मैच में बाईस के एवरेज एक सौ ग्यारह, लास्ट फाइव इनिंग्स में एक फोर्टी नाइन था, तो not differential pick specially if देखो ना बैट फर्स्ट। शॉन पचा, मैंने ना डोमेस्टिक में इनके बारे में बहुत पढ़ा है आर्टिकल वगैरह, मुझे प्लेयर डिसेंट लग रहे हैं। अंडर नाइनटीन के ओपन करते हैं दोस्तों कन्नूर के लिए, फोर्टी सेवन बनाया कोच बिहार ट्रॉफी में केरला के लिए। अक्षय चंद्रन मस्ट पिक है, केरला के लिए स्टेट लेवल खेलते हैं दोस्तों। लास्ट ईयर नौ मैच में एक सौ साठ रन बनाया था, बत्तीस के एवरेज से, चौंतीस ओवर में नौ विकेट। मेरी टीम का captain. First class F C for first class मतलब कौन सा होता है, जैसे कि हमारे यहाँ पे रणजी ट्रॉफी को फर्स्ट क्लास मैचेस बोले जाते हैं। सत्तर रन जीरो विकेट, सत्रह रन एक विकेट, बावन रन चौबीस रन जीरो विकेट, मस्ट पिक है अक्षय चंद्रन। मनमीत श्रीरूप ग्यारह लास्ट ईयर खेला था, जो लास्ट ट्रॉफी को हुआ था अक्टूबर मंथ में, उसमें दोस्तों इन्होंने ग्यारह मैच में बयालीस रन, सत्ताईस ओवर में सोलह विकेट है। अक्टूबर मंथ में तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट। बॉलिंग से ज़्यादा परफॉर्मेंस कर रहा था, बट ये स्टेट लेवल में बहुत ही अच्छा बैटर रहेगा, इस मिस नहीं कर सकते इसको। अर्जुन सुरेश नंबियार पैंतीस डोमेस्टिक ओवरऑल में तेरह के एवरेज से चार सौ सोलह रन, नाइन्टी सेवन ओवर में तीस wicket, right arm off spin. Mohammad Nazil city की दस विकेट हॉल है इनका, मैंने आर्टिकल पढ़ा था दोस्तों। देखो कितना रिसर्च करना पड़ता है एक मैच के एनालिसिस में, और डोमेस्टिक में तो प्लेयर्स के रिकॉर्ड मिलते नहीं है, इंटरनेशनल नहीं है दोस्तों जो मैं क्रिक इन्फो से निकाल लूँ या हाउस स्टैट से या फिर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स बहुत ईजिली अवेलेबल होते हैं। स्टिल वहाँ पे भी बहुत मेहनत लगता है, मैं किसी को इंसल्ट नहीं करना चाहता हूँ, बट डेफिनेटली डोमेस्टिक में दोस्तों मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है। Tejas Vivek under nineteen middle order दस ओवर तीन मेडन पच्चीस रन दो विकेट। अमित फरजीन मई मंथ में दोस्तों पाँच मैच में सोलह ओवर में आठ विकेट निकाला था अमित फरजीन ने। लास्ट फोर फाइव इनिंग्स में एक सौ सत वन हंड्रेड सात जीरो विकेट, सॉरी यार मैं माफ़ी चाहता हूँ, ये ना द हंड्रेड खेल के आ रहा है। मोस्टली शारजा में जो द हंड्रेड हुआ था ना उसमें भी ये पार्टिसिपेट किया था, परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था बट खेला तो था, तो एक्सपोजर मिला इनको और एक्सपीरियंस है इनके पास। अल्फ्रेड हुआ अकिल नौशर पैंतीस मैच में forty seven wicket, at least tournament जितना आगे जाएगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा, ये बैटिंग से भी पॉइंट दे सकता है बंदा। अतुल बाबू पीवी ने दोस्तों सोलह मैच में पंद्रह विकेट अड़तीस ओवर में। सीडीएस से अगर देखोगे गोविंद देव पाई ओपन करेगा, अमल राज, के श्रीनाथ, अहमद इमरान, विनूप मनोहरन, इनका टॉप फोर देख लो, कोई बड़ा नाम नहीं है इनके पास ना एक्सपीरियंस मुझे लगता है कि बैटिंग में बहुत कम है। हाँ बॉलिंग में डेप्थ बहुत ज़्यादा है, अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो टीम अच्छा करेगा क्योंकि मे बी ओपोनेंट को जल्दी जल्दी विकेट निकाल ले, बट इनका जो बैट्समैन है ना वो भी विकेट थ्रो करके आएगा ऐसा मुझे लग रहा है। एक्सपीरियंस कम है, लेट्स सी क्या होता है, कैसा परफॉर्मेंस निकल के आता है। गोविंद देव पाई ने 42 डोमेस्टिक ओवरऑल मैच में 1000 प्लस रन बना चुका है, 50 ओवर में नौ विकेट, बैट बॉल से पॉइंट, बॉलिंग से तो नहीं कराएगा, बैटिंग से पॉइंट दे सकता है, रख सकते हो, बट मेरे हिसाब से थोड़ा एक्सपीरियंस के साथ जाना बेटर होगा। विनय अनर के श्रीनाथ लास्ट ईयर जो लास्ट टी ट्वेंटी ट्रॉफी हुआ था कौन सा वाला, अक्टूबर वाला, जहाँ पे छः मैच में उन्होंने एटी सिक्स रन बनाया था। कंपेयर टू गोविंद देव पाई ज़्यादा एक्सपीरियंस है, विकी कराता है तो ले लूँगा। अमित इमरान ने अंडर नाइनटीन केरला के लिए खेला तीन और चौवालीस। सी एस सूरज ने पच्चीस डोमेस्टिक ओवरऑल मैच में सौ ही रन बनाया, बट एक सौ पाँच ओवर में तैंतीस विकेट, मतलब अपना बॉलिंग से पॉइंट देगा, है कहाँ पे बैटिंग सेक्शन में। नंबर ऑफ बॉलर कैलकुलेट करके इनको दोस्तों बॉल फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो। अपू प्रकाश केरला अंडर नाइनटीन खेल के आ रहा है, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। शिवाराज दोस्तों एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दोस्तों ये डिफरेंशियल होगा क्योंकि इन्होंने मई मंथ वाला खेला था जहाँ पे दोनों मैच में एक एक विकेट था। दो हज़ार इक्कीस में जब खेला था तीन मैच में चार विकेट निकाला था, लेग स्पिन बॉलर है, सेकंड इनिंग्स में इंपॉर्टेंट हो सकता है। Srivardhan Murali 29 domestic overall match में 29 विकेट है, 83 ओवर्स 467 रन है। नील सनी लास्ट ईयर जो टी ट्वेंटी हुआ था तीन मैच में नौ रन। विनोद मनोहरन मैच दस है इनका लास्ट ईयर वाला टी ट्वेंटी में, जहाँ पे इन्होंने दस मैच में पंद्रह का एवरेज एक सौ छः रन, बत्तीस ओवर में पंद्रह wicket, right arm off spin बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे टीम का captain vice captain pick.
लिस्ट में recently sixty two zero wicket, पाँच रन एक विकेट, छः रन एक विकेट, अक्टूबर मंथ में सत्ताईस एक और तीन wicket. Amal Raj 195 match में वन एक सौ पंद्रह विकेट है इसके पास, तेईस एवरेज से दोस्तों चौंतीस सौ प्लस रन बनाए। Not a bad choice Amal Raj, differential pick. मैं ना हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ बंदा कहाँ पे बैटिंग करेगा, इसको ना टीम प्रमोट कर सकता है कभी भी। ओपनर तो नहीं है बट ओपनिंग भी करा सकता है। मोहम्मद इनान तीन मैच अठारह ओवर में पाँच विकेट, लेग स्पिन बॉलिंग कराता है। विनू कुमार मस्ट पिक है, विनोद कुमार दोस्तों बैट बॉल से पॉइंट दे सकता है, हार्ड हिटर है, सत्ताईस ओवर में सात विकेट। दोस्तों बॉल फर्स्ट हुआ कैप्टन बना सकते हो क्योंकि ना डेथ में भी आ सकता है और बैटिंग से भी हिटिंग करा सकता है। इस टीम के ऐसे भी पावर जो टॉप ऑर्डर है टॉप थ्री फोर मुझे लगता है वीक है, तो इसका बैटिंग आना है ऐसा मुझे लगता है, स्पेशली बॉल फर्स्ट क्योंकि डेथ में आ सकता है, कैप्टनसी जरूर बनाओ। शाहिद चोवाकरन, इन्होंने लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराना है। लास्ट ईयर छः मैच में छः विकेट निकाला था बीस ओवर में। लास्ट ईयर नहीं दोस्तों, मोस्टली मई वाला टी ट्वेंटी खेला था, नीचे है ना जीरो दो दो एक एक मई वाला खेला था, माफ़ी चाहता हूँ लास्ट ईयर नहीं, लास्ट ईयर मतलब लास्ट टी ट्वेंटी नहीं, लास्ट ईयर मई मंथ वाला टी ट्वेंटी खेला था, अक्टूबर वाला नहीं। Vijay S Vishwanath under nineteen खेल के आ रहा है, चाहो तो रख सकते हो आप, डिसेंट परफॉर्मेंस है, left arm orthodox. Vishweshwar Suresh last T twenty खेला कब, अक्टूबर वाला, जहाँ पे इन्होंने आठ मैच में छः विकेट निकाला। बॉल फर्स्ट लेना है क्योंकि डेथ में करा सकता है, रिपीट करूँ, बॉल फर्स्ट लेना है क्योंकि डेथ करा सकता है। अभिजीत प्रवीण छः मैच में नौ wicket, Kerala under nineteen. Ebin Joseph Kerala under nineteen खेल चुका है ये बंदा, डोमेस्टिक में छः मैच में नौ wicket. Ebin Joseph thirty six match में forty nine wicket, right arm medium. Vinay Varghese दो एक एक तीन अंडर नाइनटीन खेल के आ रहा है। देखो दोस्तों इतने सारे रिकॉर्ड्स लिखना पड़ा और इवन अभी जो स्केड्यूल चल रहा है ना हम लोग का, क्योंकि ई सी एस के मैचेस दोस्तों बहुत ज़्यादा बिजी हूँ ई सी एस के मैचेस कवर करने में, क्योंकि सब न्यू टीम खेल रहा है, ग्यारह न्यू टीम खेल रहा है दोस्तों। आज फिर से तीन न्यू टीम खेलेगा, आठ खेल चुका है, उनके analysis रिकॉर्ड करना, टीम प्रोवाइड करना। लास्ट मैच लास्ट डे हम लोग ने तीन ई सी एस के मैचेस कवर किया था एंड गाइस गॉड के हेल्प से तीनों मैच हम लोग का बहुत अच्छा था। होप ये मैच भी अच्छा जाए, बट मैं इस मैच में ना आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं दे सकता क्योंकि प्लेयर्स ना बहुत सारे अंडर नाइनटीन के खेल रहे हैं, टीम क्या मैनेज करेगा, कैसे टॉप ऑर्डर खिलाएगा। बट मैं इतना आपको बता सकता हूँ कि अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ सीडीएस का, सीडीएस बेटर होगा, अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ सीडीएस का, इनका कोलैप्स होना है, क्योंकि इनका बैटिंग से सिर्फ विनोद मनोहरन मुझे दिख रहा है जो ढंगा है, और उसके साथ के श्रीनाथ कुछ हद तक। तो ऐसा मेरा मानना है कि फैंटेसी के रिस्पेक्ट में वन साइडेड मैच ज़्यादा बेटर है, तो इनका बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो ठीक है, इनका अगर बैटिंग फर्स्ट हो गया तो आप फंसोगे, तो उस कंडीशन में यहाँ से बॉलर लेना इंपॉर्टेंट होगा और बॉलर से आप भर दो टीम बेटर होगा अगर सीडीएस का बॉल फर्स्ट हुआ तो ये रहेगा फिलहाल अपडेट। और left arm orthodox second inning से भी इंपॉर्टेंट होता है, बट फर्स्ट इनिंग से जो डेथ बॉलर है राइट आर्म मीडियम है, जैसे कि मैंने मेंशन किया है दोस्तों, उसको लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उधर कैप भी से बना सकते हो जैसे कि विनोद कुमार। चलते हैं हम लोग सीधा हमारे Dream11 Team में। गाइस फिलहाल ये रहेगा मेरा टीम जहाँ पे कैप्टन है ए चंद्रन, वाइस कैप्टन है विनू मनोहरन। हमारे पास ए फर्जीन, एस शाहिद है ये जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स वाला बंदा है, ठीक है, विनोद कुमार, वी सुरेश। यहाँ से मैंने देखो पांच प्लेयर लिया जहाँ पे पांचों बॉलिंग करा सकता है। इधर से जो मैंने प्लेयर लिया सब बॉलिंग करा लेगा। फिलहाल ये रहेगा मेरा टीम। डिफरेंशियल लिया जो दस विकेट हॉल निकाला एक ही मैच में, ठीक है। बहुत सारे आर्टिकल में इनका नाम पड़ा था, शायद अच्छा बॉलिंग कर लिया। बॉल फर्स्ट लेना इंपॉर्टेंट है, सेकंड इनिंग्स में ड्रॉप कर दूंगा। फिलहाल तो ये रहेगा कवरेज। इस मैच के रिलेटेड कुछ भी और अपडेट होगा, डेमो टीम होगा, वो दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करूंगा टेलीग्राम पे। जुड़ना है दोस्तों आपको टेलीग्राम चैनल, जिसका link description and comment section में अवेलेबल है। Thank you guys, मिलते हैं मैच टाइम पे।